आरारवी एंटीपीसी, सीवीटी सेकंड की तारीकों का एलान हो चुका है और मुझे लगता है कि आप मेंसे बहुत सारे बच्चे इस डेट का इंतजार भी कर रहे होंगे एकजाम डेट का इंतजार भी कर रहे होंगे तो मुझे लगता है कि exam date आ चुकी है तो और अच्छे से आपकी महनत सुरू हो जाएगी और आप लोग और अच्छे से तैयारी इक सुरू कर पाएंगे लेकिन एक और बात बता दूँ आपको जब भी आप लोगों किसी exam के बारे में जानना होता है न उसके बारे में क्या update हुआ है उसके बारे में जानना होता है न तो उसकी official site पर जाये करिएगा किस पर official site पर जाये करिएगा और क्या रहता है कि वहां तुरंत जब भी कोई भी update हो रहा है कोई भी बदला हो रहा है कोई भी notification आ रहा है तो तुरंट वहाँ अपडेट कर दिया जाता है वहाँ डाल दी जाती है जानकारी जैसे आपको RRB के बारे में कभी कोई जानकारी एकटी करनी है एक्जाम के बारे में जानना है या उसकी एक्जाम डेट के बारे में जानना है सेलेवर्स के बारे में जानना है इसरे चैन की online परिक्षा 9 और 10 मई 2022 में आयोजित की जाएगी कब 9 और 10 मई 2022 में और इससे पहले आपने देखा होगा कि यह आप देखेंगे कि जो NTPC graduate और अंडर graduate है ना पोस्ट उनकी बात हो रही है और इसमें आप देखेंगे पहला stage आप सभी को माल होगा कि जो आपका railway भरती बोड का जो पहला railway का आपका NTPC का stage परिक्षा होई थी तो इसमें आपने देखा होगा कि 7 पेज में होई थी और आप देखेंगे 28 देसंबर 2020 से 31 जुलाई 2021 के बीच होई थी कब जो आप सभी जानते हैं पिथम चर्ण computer आधारी test था CBT फर्ष्ट कहते हैं जैसे 28 देसंबर 2020 से 31 जुलाई 2021 तक 7 चर्णों में आयो जित की गई थी फिर आप देखेंगे इसका CBT फर्ष्ट का रिजल्ट आप देखेंगे कब आया था इसका रिजल्ट पॉब्लिस हुआ था आप देखेंगे कि 30 मार्च 2022 से 1 अपरेल 2022 में टेक है तो यह भी आप लोगे लेवल है क्या है लेवल इसमें लेवल 4 एंड 6 CBT फर्ष्ट तो इसमें आपको मालू होना जो आपका कप्प्यूटर बेस्ट टेस्ट है ना CBT फर्ष्ट इसमें आप देखेंगे पेल लेवल 4 और 5 कित है क्वालिफाई हुए उम्मेदवारों के लिए दूसरे चर्ण की प आयूजित की जाएगी 9 और 10 मई 2020 को तो ये भी याद रखेगा और जो आप देख रहे हैं कि एकजाम लेवल जो आपका है जिसमें आप देखेंगे पे लेवल 2, 3 और 5 इसके एकजाम का सिडूल बाद में जारी किया जाएगा कब किया जाएगा बाद में किया जाएगा तो ये भी ये भी आप लोगों को मालू होना चेव जारी नोटेस में बोर्ड ने ये भी कहा है कि उम्मिदबार किसी भी ताज़ा अपडेट के लिए केबल अधिकारिक रीजनल वेफसाइट पर ही आप देखें वेफसाइट पर दी गई जानकारी ही चेक करें किसी भी अन लेकिन एकजाम डेट तो कम से कम आपको मालू चल गया है तो मुझे लगता है कि आप लोगों का मन और अच्छे से पढ़ाई में लगना शुरू हो जाएगा तो चलिए आप लोगों के लिए खुस खबरी थी और जब भी मुझे खुस खबरी मालू चलता है तो आप लोगों तक पहुचाता रहता हूँ तो 9-10 माई 2022 याद रखेएगा और यही दिमाग में मुझे तो लगता है कि आप लोग ऐसे ही दिमाग में रख लिया करेगा कि हमारा पेपर बस आंगे आने ही वाला है तो मुझे लगता है कि जब हम लोगों को मालू चलता है कि डेट बढ़ गई एकजाम की या बहुत लंबा समय है हमारे पास तो हम लोग एक तरह से आलस भरने लगते हैं और आप देगे एक सोचते हैं कि कल कर लेंगे कल कर लेंगे लेकिन एकजाम डेट सोचते हैं कि अब आ ही गया है तो बड़ा मेहनत करने लगते हैं तो लगे रही है फिरहाल